चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 19 पढ़ते हैं इस क्वेश्चन को, क्या कह रहा है, under root two x square plus seven x plus five under root two बराबर zero. Find the roots of the following quadratic equation. इस quadratic equation के रूट्स बताइए। अभी तक तो बहुत आसान और बहुत हलवा और एकदम एकदम कहते हैं ना खीर पकौड़े वाले क्वेश्चन थे जो आपने खा लिए, बहुत मजे से अच्छे से कर लिए। अब जरा एक मजेदार क्वेश्चन आया है, जरा इस क्वेश्चन को करो और अपने दिमाग के घोड़े यानी दौड़ाओ, तेरा दौड़ाओ अपने दिमाग के घोड़े कहाँ तक दौड़ते हैं और कैसे इस क्वेश्चन को करेंगे, और जरा करके बताओ, जल्दी से बताओ मुझे, कौन बता रहा है? कोई है क्लास के अंदर कोई भी स्टूडेंट जो बताए इसके गुणनखंड कैसे करेंगे? तो देखो सबसे पहले हमने क्या बताया, ए इंटू सी करते हैं, ए इंटू सी करते हैं। तो ए इंटू सी जब करोगे तो क्या होगा, देखो अंडर रूट दो गुणा पाँच अंडर रूट दो जब करेंगे तो क्या मिलेगा, इन दोनों से बनेगा दो, तो पाँच दूनी दो, तो पाँच दूनी यानी पाँच दूनी हो गया दस, कितना हो गया बेटा, दस हो गया। यानी दस को हमें तोड़ना है, गुणा करने पे क्या आना चाहिए, दस। अब सात को ऐसे तोड़ना है कि गुणा करने पे दस मिले और जोड़ने पे कितना मिले, सात। तो पाँच दूनी होता है बेटा दस, पाँच दूनी कितना होता है दस, अभी बताया था है ना, पाँच दूनी दस होता है और पाँच और दो सात होता है। बस हो गए गुणनखंड, है ना। देखो दो x square plus seven x plus पाँच अंडर रूट दो बराबर जीरो, ये तो हो गया हमारा सवाल। अब बात करते हैं, देखो दो एक्स स्क्वायर अंडर रूट दो एक्स स्क्वायर प्लस पाँच दूनी दस, पाँच का एक्स, पाँच एक्स प्लस दो एक्स प्लस पाँच अंडर रूट दो बराबर जीरो, है ना, बराबर हो गया जीरो। अब देखो यहाँ से हम क्या कॉमन ले सकते हैं, या फिर इससे कॉमन लेंगे, इससे कॉमन ले लेंगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा, एक इससे और इससे, है ना। इससे हम क्या कॉमन निकाल सकते हैं, अंडर रूट दो एक्स कॉमन निकाल सकते हैं। अंडर रूट दो एक्स कॉमन निकालेंगे तो यहाँ तो बचेगा एक्स और यहाँ क्या बचेगा हमारा प्लस अंडर रूट दो, ठीक है। और यहाँ पे क्या करेंगे, देखो यहाँ पे पाँच कॉमन ले लो, प्लस का पाँच कॉमन ले लिया तो यहाँ बचा एक्स प्लस अंडर रूट दो बराबर शून्य, बराबर क्या चल रहा है बेटा, शून्य। पर अपना दिमाग शून्य मत करना, है ना, दिमाग शून्य नहीं करना, दिमाग बढ़ाना है, ठीक है। तो देखो हाथ चलाओ, पैर चलाओ, कुछ भी चलाओ, दिमाग जरूर चलाओ, ठीक है। तो हाथ पैर रुकने नहीं चाहिए, चाहे हम बात करें चाहे कुछ भी करें। तो x प्लस अंडर रूट दो और एक ब्रैकेट में क्या आया, दो अंडर रूट दो एक्स प्लस हमारा पाँच। समझ में आ रही है ना बात, क्या आना चाहिए? तो हाथ अपने अकॉर्डिंग, मतलब हाथ रुकने बंद नहीं होने चाहिए, हाथ अपने काम करते रहने चाहिए जैसा उनका काम है वैसा, ठीक है। हाथ हमारे गड़बड़ नहीं करेंगे बिल्कुल भी, ठीक। तो x plus under root two आ गया, एक आ गया under root two x plus five बराबर जीरो। एक बार इसको बराबर जीरो के रख दो, एक बार इसको बराबर जीरो के रख दो, x plus under root two बराबर जीरो, तो x बराबर हो गया बेटा माइनस का अंडर रूट दो, है ना। देखो ये क्या हो गया, ये हो गया अंडर रूट दो एक्स प्लस पाँच बराबर ज़ीरो तो इसका मतलब हो गया एक्स बराबर पाँच बटे अंडर रूट दो, ठीक है, पाँच बटे अंडर रूट दो माइनस का वो भी वो भी किसका? माइनस का। तो माइनस का five upon under root two, है ना? एक तो आगे देखो ये और दूसरा आ गया हमारा ये, और ये कहाँ मैच कर रहा है? ये मैच कर रहा है भैया हमारा ऑप्शन नंबर ए में। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही मैच कर रहा है हमारे सॉल्यूशन के अनुसार, तो हमारा सॉल्यूशन भी सही है और ऑप्शन नंबर ए भी सही है और आपका क्वेश्चन करने का तरीका भी सही है। ठीक है, जिन बच्चों ने कर लिया है खुद से, अगर जिस जिसने किया होगा उसको मेरी तरफ से एक चॉकलेट गिफ्ट। ठीक है, तो चॉकलेट लेनी है तो कहाँ आना पड़ेगा भैया? invictaa पे आना पड़ेगा। ठीक है, invictaa पे आओ, मैसेज करो और चॉकलेट पाओ। ठीक है, पर क्वेश्चन करना तो जरूर पड़ेगा, बिना क्वेश्चन करे नहीं मिलेगी, है ना? क्वेश्चन करके दिखाना पड़ेगा, बताना पड़ेगा।